Back once again. आज हम अपने इस वीडियो में करेंगे class fourth English theenglishchannelbook का chapter 10 the oldgreen door का हिंदी explanation. सो, इसके क्वेश्चन आंसर्स चाहिए तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और चैप्टर के स्टार्ट में एक एक्सरसाइज दी है। Question number A, match the genres of stories with the correct characters and themes. So first one, fairy tales. Answer D, fairies and elves and fantasy. Second, horror stories means A, ghost and vampires, spooky. Third, fables means features animals, teaches values. Fourth, science fiction means imagined scientific discoveries. So let's start the chapter. Many of us going on adventure and exploring new places. हम में से बहुत सारे लोग एडवेंचर्स पर जाते हैं और बहुत कुछ एक्सप्लोर करते हैं। हमें वहाँ देखने के लिए बहुत कुछ मिलता है। एडवेंचरस मतलब होता है साहसिक यात्रा, जिस पर जाने के लिए इंसान के अंदर करेज होना चाहिए, साहस होना चाहिए। और हम में से बहुत से लोग यहाँ पर जाना और नई जगहों को खोज करना पसंद करते हैं। Three school friends, Tom, Jack and Tim, go on an adventure only to find something unusual and mysterious. तो तीन स्कूल के दोस्त हैं, जिनमें से एक का नाम है टॉम, तीनों मित्र हैं, एक का नाम है जैक और एक का नाम है टिम। केवल कुछ असामान्य और रहस्यमय खोजने के लिए एक एडवेंचरस ट्रिप पर जाते हैं। Let us find out what is it. तो चलिए देखते हैं कि वो क्या है। Characters in the play. So जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो है एक प्ले है, एडवेंचरस प्ले, और इसके कैरेक्टर हैं टॉम, जैक एंड टिम, जो कि तीन स्कूल के लड़के हैं, और एक है uncle Ryan. Uncle Ryan is talking to Tom, Jack and Tim. तो यहाँ पर प्ले में स्टार्ट होता है, तो सबसे पहले सीन में अंकल रियान जो है वो टॉम, जैक और टिम से बात कर रहे हैं। He knows the boys love to explore and find out new things. और वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि लड़कों को नई नई चीज़ों को ढूंढना बहुत पसंद है। Uncle Ryan, I know you love adventure. Tom, tell me about one any kind.
तो यहाँ पर अंकल रियान कहते हैं, मुझे पता है तुम्हें रोमांच बहुत पसंद है टॉम, मुझे किसी एक के बारे में बताओ, किसी भी प्रकार का जो तुम्हें जिसके बारे में बात करना अच्छा लगे। टॉम कहता है yes, I have been in this school for six years now. और वो कहता है मैं अब छः साल से इस स्कूल में हूँ। Began when I was four, और जब मैंने ये स्कूल शुरू किया था तब मेरी उम्र चार साल की थी और अब उस हिसाब से टॉम दस वर्ष का है। But I have never found out what lies behind the dusty old green door. Tom uncle Ryan को बताता है कि मैं छः वर्ष से स्कूल में हूँ, लेकिन मुझे कभी ये नहीं पता चल पाया कि ये धूल भरे पुराने हरे दरवाजे के पीछे क्या है। Uncle Ryan, you make it sound mysterious, where is this old green door? Uncle Ryan कहते हैं अब तुम मुझे जो बता रहे हो मुझे बहुत रहस्यमय दिखा रहा है, ये पुराना दरवाज़ा कहाँ है ये बताओगे? Tom, it's down past Mrs Joiner's room at the end of the corridor. Tom उसकी जगह बताता है और कहता है कि ये श्रीमती जॉइनर्स के कमरे के सामने गलियारा जो है उसके अंत में है। But she never goes in there, nobody use the dusty old green door. लेकिन वो वहाँ कभी नहीं जाती, कोई भी धूल भरे दरवाजे उस हरे दरवाजे का उपयोग नहीं करता। Uncle Ryan, go on, go on, tell me more. Uncle Ryan कहते हैं मुझे और बताओ उसके बारे में जो भी तुम कुछ जानते हो। Tom, this morning Jack, Tim and I decided to explore. तो वो कहता है इस सुबह मैं और मेरे जो दोनों दोस्त हैं जैक और टिम, उन्होंने तय किया था कि हम इसका पता लगाएँगे। सो ड्यूरिंग प्ले टाइम, जब हम खेल रहे थे, we headed inside towards the dusty old green door. तो हम उस धूल भरे हरे दरवाजे की तरफ बढ़े। Uncle Ryan, so then what happened? Uncle Ryan ने बड़ी क्यूरोसिटी के साथ पूछा, अच्छा तो फिर क्या हुआ? Come on Tim, now you tell me. तो वो कहते हैं अच्छा टिम तुम मुझे बताओ। टिम कहता है we pass the staff room, pass the labs, and that was when she saw we saw an eerie light was shining bright behind the old green door. आगे की बात टिम बताता है, वो कहता है मैं स्टाफ रूम से, हम स्टाफ रूम से गुजरे, फिर लैब से भी गुजरे, और तभी हमने देखा कि पुराने हरे दरवाजे के पीछे एक भयानक रोशनी चमक रही थी, यानी वो बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं थी। Uncle Ryan, then what did you do? तो अंकल रियान ने कहा तो फिर तुम लोगों ने क्या किया?
आप सबने क्या किया? Tom, we crept up close and then we heard what none had heard before, a scratchy sound that moved around behind the old green door. He shuddered a little. तो टॉम ने कहा कि मैं जब हम स्टाफ रूम से गुजरे और फिर लैब से गुजरे और जब उस तरफ पहुँचे तो जैसे ही हम उसके पास पहुँचे हमने सुना कि एक जैसी एक आवाज़ जो कभी हमने पहले नहीं सुनी थी, एक कर्कश आवाज़ जो पुराने दरवाजे के पीछे से आ रही थी। और वो ये बताते समय थोड़ा सा शडर्ड मतलब होता है कांपना, कांपते हुए ये बता रहा था। Uncle Ryan, now turn your turn Jack for your little speech. तो अब अंकल रियान ने कहा कि भाई मैंने टिम से पूछ लिया, टॉम से पूछ लिया और अ, अब जैक तुम्हारी बारी है, तुम मुझे भी अपने कुछ एक्सपीरियंस बताओ जो तुमने वहाँ महसूस किया। Jack, and then we heard the terrible teeth. तो वो कहता है कि फिर हमने भयानक दांत जो हैं उनकी आवाज़ सुनी। They started to gnash and gnaw. उन्होंने दांत पीसना और कुतरना शुरू कर दिया, जैसे जैसे किसी चीज़ को काटते हैं उसको करना शुरू कर दिया था, ऐसी आवाज़ें आ रही थी। And then they started to chew upon the terrible old green door. और फिर हम मुझे लगा कि उन्होंने कुछ चबाना शुरू कर दिया है और ये सारी आवाज़ें उस भयानक पुराने दरवाजे के पीछे से आ रही थीं। Then we heard a chilling scream. और उसके बाद हमने एक चीख सुनी, स्क्रीम करना चीखना। And then a growling roar. उसके बाद एक भयानक दहाड़ सुनाई पड़ी। Then something started to pound against the terrible old green door. और उसके बाद ऐसा लगा कि दरवाजे के पीछे कुछ टकरा रहा है। पाउंड, पाउंड का मतलब होता है कुछ आपस में टकराने की आवाज़। Uncle Ryan, you are making me scared, were you scared? तो अंकल रियान कहते हैं तुम लोगों ने तो मुझे ये सब बता के डरा दिया, तुम डरा रहे हो, क्या तुम लोग डर गए थे? Tom, of course we weren't, oh no, off ran Tim, I followed him at speeds not done before. Then strange to see, Jack flew past me, away from that green door. तो वो बोला बेशक हम नहीं थे, अरे नहीं, टिम भागा, पहले मैं भागा, उसके पीछे वो भागा, और हमारी गति इतनी तेज थी, फिर ये देखना इतना अजीब था। जैक मेरे पीछे से बिल्कुल बहुत दूर भाग गया और उस, उसे वो जो दरवाज़ा था उससे भी बहुत दूर चला गया। मतलब कि वो तीनों जो हैं वो इतना घबरा गए थे कि इन आवाज़ों को सुनकर उनको कुछ भी समझ में नहीं आया, वो उस green door से बहुत दूर भाग गए।
Jack, as we got out the bell rang and straight away I swore that never again would I go near that terrible old green door. Jack कहता है कि जैसे ही हम वहाँ से निकले, मतलब वहाँ से काफ़ी दूर आ गए, घंटी बजी और तुरंत मैंने ये कसम खा ली कि मैं कभी उस भयानक पुराने दरवाजे के पास नहीं जाऊंगा। वो तीनों बच्चे इतना ज़्यादा घबरा गए थे कि उन्होंने, स्वर का मतलब होता है कसम खाना, उन्होंने अपने आप में एक वादा ले लिया था कि वो कभी भी उधर की तरफ नहीं जाएंगे। Tim, then Missus Lee, sorry, then Mister Lee said, come you three, I need some help in the store. उसी समय मिस्टर ली ने उनसे कहा कि मुझे तुम तीनों से मदद चाहिए स्टोर रूम में, तो आओ जरा मेरी मदद कर दो। And I suddenly knew he was taking us to that terrible old green door. और तभी अचानक मुझे पता चला कि वो हमें उसी भयानक दरवाजे पर ले जा रहे थे। His eyes grew red as if they bled. His hand bent into the claw. और उनकी आंखें जो थीं वो मानो खून से भरी हों और इतनी ज़्यादा लाल हो गई थीं। उनके हाथ के पंजे मुड़ गए थे। We ran as fast as our legs could move. और हम उतनी तेज़ी से भागे जितनी तेज़ी से हमारे पैर दौड़ सकते थे। And I have no doubt we will never find out what's behind that horrible old green door. और मुझे कोई भी शक नहीं है कि आइंदा हम कभी भी उसके पीछे कौन है, क्या है, इसके पता लगाने कभी भी उस भयानक दरवाजे के पीछे नहीं जाएंगे। तो ये तो हमने किया इस चैप्टर का हिंदी explanation. आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप बता सकते हैं। अगर पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि आपको आने वाले न्यू अपडेट्स मिलते रहें। Thank you for watching, have a nice day.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।